हुए नजर आए हैं। ल्यूपिन जैसे काउंटर्स, ऑरबिंदो फार्मा जैसे काउंटर्स पे काफी स्ट्रेंथ है। आशीष, अगर मैं आप मेरे को सुन पा रहे हैं तो निफ्टी पे आपसे राय लेना चाहूंगा। किसी को अभी भी पोजीशन बनानी हो तो किस साइड, क्या तेजी की साइड एक्सपेक्ट करें? यहाँ पर पचासी सौ पचासी पचास के स्तर देखने को मिल सकते हैं निफ्टी पे?
हाँ रजत जी, अगर हम निफ्टी का चार्ट देखते हैं तो निफ्टी के चार्ट ने डेली डेली चार्ट ने एक बहुत ही अच्छे पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है। तो अभी भी निफ्टी में लॉन्ग पोजीशन बनाई जा सकती है। आठ आठ हज़ार चार सौ ये जो लेवल है ये बहुत ही अच्छी तरह के सपोर्ट का काम करेगा, जो पहले रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना होगा और एट फोर एट फोर या एट फाइव डबल जीरो का टारगेट हम यहाँ से अगले दो या तीन ट्रेडिंग सेशंस में देख सकते हैं। तो मेरा व्यू बुलिश है और बाय करने की सलाह होगी।
चलिए, अभी भी आप मानते हैं कि पचासी सौ तक के लक्ष्य देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पर तेजी कायम रहेगी, लेकिन पॉकेट्स में खरीदारी हो रही है और सेक्टर्स जो अट्रैक्टिव लग रहे हैं बाजार को, उसमें लॉजिस्टिक्स शेयर्स, शुगर काउंटर्स पूरे एज ए चंक चलना शुरू हो गए। तो ये काउंटर स्पेसिफिक मूव्स अब बाजार को ज्यादा बाजार में देखने को मिलेगी बजाय कि यहाँ पर जो लार्ज कैप काउंटर्स हैं। देखिए, आप लॉजिस्टिक्स शेयर्स जोरदार रिटर्न दे चुके हैं, गति, कंटेनर कॉर्प, एजिस, टीसीआई जैसे काउंटर्स पे एक अच्छी खासी स्ट्रेंथ बन चुकी है। आप क्या सलाह दे रहे हैं, क्या ये सेक्टर्स अब आगे निकल के आएंगे?
आ, हाँ, बहुत ही आ, ये जो बुलरन होता है, इस बुलरन में हर एक बुलरन में अलग अलग सेक्टर्स के फ्लेवर्स होते हैं। तो अभी जो हम देख रहे हैं लॉजिस्टिक, तो ये एक नया फ्लेवर हो सकता है इस पर्टिकुलर बुलरन का। ये जो बुलरन का लेग है उसका गति, ये जो स्टॉक है हमने हमारे सारे क्लाइंट्स को दो सौ रुपये पे रिकमेंड करना किया था, जो अभी करीबन तीन सौ रुपये के आगे निकल चुका है। और अब भी मेरा मानना ये है कि इसके ऊपर भी हेड स्पेस बहुत ही बाकी है, तो ये भी सेक्टर अच्छी तरह से परफॉर्म करेंगे। पीएसयू बैंक सेक्टर है वो भी मुझे बहुत ही अच्छी तरह से लुक्रेटिव दिखाई दे रहा है यहाँ पे।
चलिए ठीक है, पर मैं शुगर काउंटर्स पे जरूर चर्चा करना चाहूंगा क्योंकि अब कुछ खबरें ऐसे से निकल के आ रही हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस साथ ही खाद्य मंत्रालय के बीच में जो चर्चा शुरू हो गई है एक्सपोर्ट सब्सिडी को लेकर, तीन पॉइंट तीन रुपए से बढ़ाकर पहले तीन पॉइंट तीन सात रुपए कर दी गई थी प्रति किलो एक्सपोर्ट सब्सिडी, लेकिन सितंबर में बंद हो गई थी और वो सब्सिडी दोबारा शुरू हो सकती है, ऐसी अटकलें ऐसे में बाजार पर, और उसका फैसला हो सकता है कि जल्द ही होता हुआ नजर आए। लेकिन काउंटर्स एकदम से उछल गए हैं क्योंकि एकदम से जो डेट बहुत ज्यादा है, जो बकाया किसानों का देना इन कंपनियों को, उसमें कहीं ना कहीं कुछ रिलीफ मिल सकती है अगर एक्सपोर्ट सब्सिडी के फ्रंट पे कुछ पॉजिटिव अनाउंसमेंट आ गई शुगर सेक्टर में। तो सभी काउंटर्स तेज हैं, क्या आपकी सलाह है किसी काउंटर पे?
हाँ, Renuka Sugar की तरफ अगर हम देखते हैं तो Renuka Sugar पिछले करीबन दो महीने से एक बहुत ही नीचे की तरफ कंसोलिडेशन कर रहा है। अगर Renuka Sugar की यहाँ पे हम देखेंगे तो बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ पे नाइनटीन रुपीज़ फिफ्टी पैसे पे। अगर इसके ऊपर हम तोड़ के ये स्टॉक आज ऊपर क्लोज देता है विथ ह्यूज वॉल्यूम्स, तो इसमें बाय की सलाह बनती है और मेरा पहला टारगेट रहेगा करीबन चौबीस रुपए के यहाँ पे। सो, एक बहुत ही ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न अच्छा बनने की यहाँ पे संभावना है। दूसरा अगर हम स्टॉक देखते हैं बलरामपुर
जी जी।
चीनी, ओके, ये जो स्टॉक है करीबन 66 के लिए 68 के लेवल पे बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा था, जो आज अब टूटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे भी एक खरीदारी की सलाह बनती है और इसका पहला टारगेट रहेगा करीबन 84 के यहाँ पे। ये दो सेक्टर, ये दो स्टॉक है शुगर सेक्टर में जो मैं रिकमेंड।
जी, जब चलते हैं तो एकदम से दस दस परसेंट के पंद्रह पंद्रह परसेंट के मूव्स जो है इन काउंटर्स पे देखने को मिल जाते हैं, वही रिफ्लेक्ट हो रहा है आज पूरा ही सेक्टर एज अ चंक चल रहा है। लेकिन एनबीएफसी शेयर्स ये भी काफी लाइमलाइट में है, काउंटर्स हमने देखे पिछले कुछ दिनों में चलते हुए, LIC Housing, दीवान हाउसिंग जैसे स्ट्रक्चर्स कैसे लग रहे हैं स्ट्रक्चर्स? अगर शॉर्ट टर्म ट्रेंड देखें या फिर शॉर्ट टर्म कॉल देनी हो तो किस काउंटर पे देंगे आप?
सॉरी, आपका आवाज नहीं सुनाई दिया। Which sector, कौन सा स्टॉक कहा आपने?
एनबीएफसी जैसे कि Dewan housing, GIC housing, LIC housing, इन काउंटर्स पे आपकी राय?
ओके, LIC Housing की तरफ अगर हम देखते हैं तो LIC Housing ये बहुत ही अच्छी तरह से परफॉर्म कर रहा है पिछले पिछले कुछ दिनों में, क्योंकि इसने एक ब्रेकआउट अबव मल्टीपल टॉप, ये जो पर्टिकुलर फॉर्मेशन है इसको ब्रेकआउट दिया है करीबन 350 के लेवल पे। जब इस तरह का मूव हमें मिलता है तो इसका टारगेट वहां से डबल होता है। तो मैं अगर इस काउंटर को देखता हूं तो करीबन 550 तक का ये स्टॉक LIC Housing 550 तक जा सकता है। अगर हम GIC Housing Finance भी देखते हैं तो उसमें भी एक पेनेंट पैटर्न का फॉर्मेशन ब्रेकआउट दिया है। इसका मैं टारगेट अगर देखता हूं तो करीबन तीन सौ दस रुपए का टारगेट मुझे अभी भी यहां से दिखाई दे रहा है। तो ये भी काउंटर बाय करने की सलाह होगी, लेकिन इसका जो स्टॉप लॉस है वो थोड़ा नीचे की तरफ है, करीबन 175 का स्टॉप लॉस रख के GIC Housing में भी हम खरीदारी अभी भी कर सकते हैं।
दीवान हाउसिंग 421 के स्तर पर अगर ये चला तो यहाँ से और कितनी चार संभव है, कहां तक के टारगेट्स देखते हैं आप शॉर्ट टर्म में दीवान हाउसिंग पे? चलिए, यहाँ पर लगता है कि इनसे संपर्क स्थापित नहीं हो पाया, आ, लेकिन साफ तौर पे इनका मानना है कि दीवान हाउसिंग जैसे स्ट्रक्चर्स पे एक मोमेंटम है, 440 के लक्ष्य यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। आ, लेकिन यहाँ पर आशीष जी, अगर आप मेरे को सुन पा रहे हैं तो साफ तौर पर आ, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स मेरे ख्याल से उनसे संपर्क स्थापित नहीं हो पाया, उनकी कॉज ले लेते हैं। यहाँ पर एमएम फॉर्जिंग 580 का लक्ष्य दे रहे हैं, वो 535 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाना होगा एमएम फॉर्जिंग पे। इसके अलावा पीएफसी पे 340 का टारगेट, 289 का एक स्टॉप लॉस लगा के आप पीएफसी पे खरीदारी करके चल सकते हैं। और साथ ही साथ एलिकॉन कास्ट लॉय पे आप नजर रख के चलें, बेहतरीन चार्ट स्ट्रक्चर है और 235 तक पहुंच सकता है, 206 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाना होगा। आशीष जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और बाजार पे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिलहाल।